गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम पढ़ेंगे NCERT Biology की जो क्लास है वो ट्वेल्थ, ठीक है। चैप्टर वन यहाँ पे लिखा हुआ है, चैप्टर वन ही पढ़ेंगे, बस चैप्टर नेम बदल गया है, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन। आपको चैप्टर वन में से पढ़ा दिया गया था, लेकिन वो अब कोर्स से हट जाने के कारण जो हमारा चैप्टर होगा वो यही हो जाएगा, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, ठीक है। चैप्टर वन की जगह में ये आ जाएगा। वो जो पहला चैप्टर था आपको पढ़ाया गया था वो अब कोर्स से हट गया है, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे चैप्टर वन जो हमारा है पुष्पी पौधों में लैंगिक, इसका पार्ट वन आपको पढ़ा होगा जिसमें चैप्टर टू लिखा हुआ है, पार्ट वन आपका पढ़ा है, ठीक है। अब वहाँ तक पढ़ चुके थे, उसी के आगे हमको पढ़ाना था, उसके आगे इसका पार्ट टू पढ़ाया गया, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अपनी क्लास पर पढ़। देखिए फर्स्ट जो चैप्टर था हमारा उसका नाम था हमारा जी जनन, ठीक है। तो वो जो है वो हट गया है चैप्टर वन। तो अब ये जो पुष्पी पौधों में लैंगिक जो जनन है ये हमारा चैप्टर वन पे आ गया है, ठीक है। चैप्टर वन जो है वो कोर्स से हट गया है और ये चैप्टर वन की जगह में आ गया है। तो चैप्टर टू का पार्ट वन आपको पढ़ा दिया गया था, इसी इसी वजह से रोक दिया गया था क्योंकि कोर्स बदलना था, थोड़ा सा चेंजिंग होनी थी, तो इस वजह से आपको नहीं पढ़ाया गया था। अब देख लीजिए कोर्स जो है वो हमारा कम भी हो गया है, तो पहला लेसन इसका हट गया है। तो पहला लेसन आप क्या करेंगे, स्टेपलर से उसको कर देंगे, ठीक है। पहला लेसन हमें नहीं तैयार करना है। दूसरा लेसन है इसमें, तो दूसरा लेसन का पार्ट वन आपको पढ़ा दिया गया है, तो अब ये पहला लेसन बन गया है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे आपको चैप्टर वन ही डाला है, ठीक है, थंबनेल में, और चैप्टर वन को ही हम पढ़ेंगे यहाँ पे। तो चैप्टर वन को पढ़ेंगे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है गुरु बीजाणु जनन, ठीक है। हमने चैप्टर वन में यहाँ तक पढ़ लिया था, बीजांड तक और बीजांड के प्रकार, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे गुरु बीजाणु जनन क्या होता है, ठीक है। तो देखिए गुरु बीजाणु जनन अब जानते हो, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मेगा स्पोरोजीनियस, ठीक है। बीजांड का जो भाग होता है तो उसे हम लोग बोलते हैं ओवल, ठीक है। बीजांड को क्या बोलते हैं, ओवल। बीजांड जो होता है इसके अंदर जो होता है गुरु बीजाणु का निर्माण होता है। जो बीजांड होता है उसके अंदर ही गुरु बीजाणु का निर्माण होता है और इसके निर्माण की जो क्रिया को ही हम लोग बोलते हैं गुरु बीजाणु जनन, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है तरुण बीजांड के अंदर, देख लिए तरुण बीजांड क्या है। तरुण बीजाणु के अंदर अंदर की कोशिकाओं में से, ठीक है, एक कोशिका आकार एवं आकृति में भिन्नता होती है, ठीक है। इसमें कहा गया है कि तरुण बीजांड, तरुण मीन जब नया जो बीजा होता है बनता है, वो सूखता नहीं है, बिल्कुल नया सा होता है, उसे तरुण बोलते हैं, ठीक है। मतलब वो अपनी तरुण अवस्था में होता है। तो तरुण बीजांड के अंदर की कोशिकाओं में से एक कोशिका आकार एवं आकृति में भिन्नता होती है। इस कोशिका को अर्चे स्पोरिल सेल कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं? अर्चेस वायरस सेल बोलते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे इसके थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखिए गुरु बीजाणु जो होता है वो होता क्या है? तो गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, मातृ कोशिका किसको बोलते हैं? ठीक है, जो गुरु बीजाणु के अंदर होती है कोशिका बनी होती है उसे हम लोग मातृ कोशिका बोलते हैं, ठीक है। तो मातृ कोशिका में अर्धसूत्री, अर्धसूत्री यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, ऊपर लगा लीजिएगा, अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसके फलस्वरूप जब अर्धसूत्री विभाजन होता है तो इसमें चार पुत्री कोशिकाओं का फॉर्मेशन होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है इसमें चार पुत्री कोशिकाओं का, ठीक है, उसी में चार पुत्री कोशिकाओं का फॉर्मेशन, मतलब उसकी चार पुत्रियां होती हैं, इस तरह से समझ लीजिए कि उसकी चार पुत्रियां होती हैं और ये अगुणित होती हैं। कैसी होती हैं? अगुणित, जिनको हम गुणा नहीं कर सकते, ठीक है, तो अगुणित होती हैं। इनमें जो होती हैं वो तीन कोशिका निष्क्रिय होती हैं। तीन कोशिका कैसी होती हैं? निष्क्रिय होती हैं और जल्द ही नष्ट भी हो जाती हैं। ये तीनों कोशिका निष्क्रिय होती हैं और जल्द ही नष्ट हो जाती हैं। इसमें से केवल एक कोशिका ही सक्रिय होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है? तो इसमें केवल एक कोशिका सक्रिय होती है जो वृद्धि एवं विकास करके, क्या करके, जो वृद्धि एवं विकास करके बीजांड काय का उनिकांश भाग, ठीक है, मतलब ऊपर वाला भाग, ठीक है, अधिकांश भी कह सकते हैं, तो भाग घेर लेती है, उनिकांश यहाँ पे लिख गया है, ठीक है। तो बीजांड काय का अधिकांश भाग, अधिकांश लिख दीजिएगा, यहाँ पे गलत लिख गया है अधिकांश, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे लिख दीजिएगा अधिकांश, ठीक है, अधिकांश, तो उनिकांश लिख गया है यहाँ पे, अधिकांश भाग घेर लेती है, जो यहाँ पे जब वृद्धि करता है वो, ठीक है, और विकास करता है तो बीजांड का, आ, जो ज़्यादा से ज़्यादा भाग होता है, अधिक से अधिक भाग वो ये घेर लेती हैं। इसलिए हम इसे बोलते क्या है, तो इसे बोलते हैं इम्ब्रोसेक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इम्ब्रोसेक बोलते हैं, कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यही प्रथम मादा युग्मकोदित कोशिका भी होती है, ठीक है। यहाँ पे क्या होती है, यहीं पे जो प्रथम मादा युग्मकोदित कोशिका होती है, ठीक है। तो अब हम इसी के बारे में पढ़ेंगे कि प्रथम मादा युग्म कोशिका होती क्या है, ठीक है। तो यहीं पे इसका जो हमें पता चलता है कि इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, तो यहीं हमें मादा उद्कोदित कोशिका प्राप्त होती है। चलिए फिगर में हम थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, ये होता क्या है और किस तरह से फिगर होता है इसका, तो देख लीजिए।
देख लीजिए तो ये हमारा क्या है, तो यहाँ पे हमारा है बीजांड काय, ठीक है, बीजांड काय। और यहाँ पे आपको चित्र में दिख रहा है, देखिए ये गुरु बीजाणु जनन का ही चित्र है, दिखाई पड़ रहा होगा यहाँ पे आपको साफ साफ। देखिए ये चित्र है हमारा, एक मिनट देख लीजिए यहाँ पे ये लिखा है गुरु बीजाणु मातृ कोशिका। ये जो अंदर आपको दिख रही है इसके अंदर ये होती है गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, और ये जो होता है बाहर आपको दिख रहा है इसमें ये होता है बीजांड का, ठीक है। दूसरे चित्र में देख लीजिए तो दूसरे में गुरु बीजाणु द्वितीयक होती है यहाँ पे, ये जो अंदर वाला ये जो पार्ट होता है, और ये बीजांड काय होता है, ठीक है। यहीं पे गुरु बीजाणु चतुष्टक भी होता है, होता है गुरु बीजाणु चतुष्टक, मतलब चार गुरु बीजाणु होते हैं यहाँ पे। पहला दिखाई पड़ रहा है, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से बने हुए ये चित्र इसमें देख लीजिए, इसमें ये सहायक कोशिका कहलाती है, ये केंद्रीय कोशिका कहलाती है और ये अंड कहलाता है। ये दो ध्रुवीय केंद्रक होते हैं और ये प्रतिव्यासांत होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे फिर लिख ये चित्र पूरी तरह से बना दिया गया है, तो यहाँ पे देख लीजिए इसे हम प्रति व्यासात बोलते हैं, इसे ध्रुवीय केंद्रक बोलते हैं, यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है। ये हमारा होता है केंद्रीय कोशिका होती है, ठीक है, और ये हमारा होती है अंड, ये जो आपको दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे ये क्या होता है, अंड होता है। और ये जो कोशिका होती है ये होती है सहायक कोशिका। तो ये पूरा चित्र किसका है, तो ये पूरा चित्र है गुरु बीजाणु मातृ कोशिका, मतलब गुरु बीजाणु जनन से संबंधित, ठीक है। तो इस फिगर को बना लीजिएगा, ठीक है। इसमें बीजांड के जो अंग होते हैं, एक व्यापक गुरु बीजाणु मातृ कोशिका नीचे लिखा हुआ है, एक डियाड तथा एक गुरु बीजाणु का चतुष्टक, ये सब इसमें प्रदर्शित किया गया है, ठीक है। तो इस फिगर को आप लोग अच्छे से बना लीजिएगा, जैसा कलर है वैसा ही कलर आपको करना है, और कलर इसमें स्केच कलर का प्रयोग नहीं करना है, ठीक है, ना तो रसायन विज्ञान की कॉपी में और ना ही किसी में भी। आपको केवल पेंसिल कलर का यूज ही करना है। पहले पेंसिल से फिगर को बनाइए, फिर उसके ऊपर पेंसिल लगा दीजिए, ठीक है, पेंसिल कलर करिएगा। चलिए चल लेते हैं आगे, पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। तो आगे देखिए हम पढ़ेंगे क्या, तो आगे पढ़ेंगे हम मादा युग्मक जनन, जहाँ पे विकास हुआ था यहाँ पे, उसमें गुरु बीजाणु जनन में उसी के बारे में भी इसमें पढ़ेंगे, या भ्रूण, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लीजिएगा, भ्रूण कर लीजिएगा, भ्रूण का विकास या मादा युग्मोद्भिद का विकास, ठीक है। तो ये भी अपने पीछे पढ़ा, इसी का विकास हुआ था गुरु बीजाणु जनन में। अब हम इसी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है कि भ्रूण कोश के निर्माण के बाद इसका विकास प्रारंभ होता है। जब भ्रूण कोश का निर्माण हो जाता है उसके बाद इसका जो विकास होता है वो प्रारंभ होता है। इसमें समसूत्री विभाजन होता है। कैसा विभाजन होता है? समसूत्री विभाजन होता है।
जिसके फलस्वरूप जब समसूत्री विभाजन हो जाता है तो उसी के फलस्वरूप दो संतति कोशिकाओं का भी निर्माण होता है। क्या होता है, जब इनमें, जब इनका निर्माण होता है, निर्माण के बाद इनका विकास प्रारंभ होता है, उसके बाद समसूत्री विभाजन होता है और उसके बाद इसमें दो संतति कोशिकाओं का निर्माण होता है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, फिर से मिस्टेक लिखा है कोशिका, तो इसको सही कर लीजिएगा। कोशिकाओं के निर्माण होता है, जिसमें एक होता है केंद्रक निभाग, एक को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, केंद्रक विभाग, ठीक है, निभाग यहाँ पे लिखा हुआ है, तथा दूसरा बीजांड द्वार कहलाता है। दूसरा क्या कहलाता है, बीजांड द्वार। तो जिसमें एक केंद्रक निभाग और दूसरा बीजांड द्वार की तरफ चला जाता है। इसमें पुनः समसूत्री विभाजन, जो विभाजन होता है फिर से पुनः जो दोबारा होता है वो समसूत्री विभाजन होता है, जिसमें चार संतति केंद्रक बनते हैं। इसमें कितने केंद्रक बनते हैं, चार संतति केंद्रक बनते हैं। इसमें तीसरी बार भी समसूत्री विभाजन होता है, जिसके फलस्वरूप आठ संतति केंद्रितों का निर्माण होता है। कितनी बार इसमें विभाजन हुआ है, पहले हुआ, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार भी होता है, ठीक है। अब जिसमें से तीन प्रतिध्रुवी कोशिकाओं का, दो द्वितीयक केंद्रक का, दो सहायक कोशिकाओं का तथा एक अंड अंड कोशिका का निर्माण होता है। तो इसमें देख लीजिए, तीन प्रतिध्रुवी कोशिकाओं का निर्माण होता है, दो द्वितीयक केंद्रक का निर्माण होता है, दो सहायक कोशिकाओं का निर्माण होता है तथा एक अंड कोशिका का भी निर्माण यहीं पे होता है। अब थोड़ा सा हम इसका फिगर चेक कर लेते हैं। तो देख लीजिए, इसका फिगर है ये, एक मिनट पूरा रखते हैं, ये देख लीजिए, ये फिगर है, इसे बोलते हैं हम क्या, अंडकोशिका वैसे बोलते हैं, ठीक है। तो अब देख लीजिए, ये इसमें देख लीजिए, ये अंडकोशिका होता है, ये यहाँ पे सहायक कोशिका होती है, ये ध्रुवीय केंद्र की होती है, प्रतिवेशांक होता है और ये होती है पराग नली, ठीक है। तो इस फिगर को भी बना लीजिए अच्छे से, ठीक है। आगे अब हम पढ़ते हैं, तो आगे क्या पढ़ेंगे, चलिए आगे पढ़ लेते हैं। तो आगे क्या है हमारा, देखिए आगे परागण पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो परागण क्या होता है, परागण को बोलते हैं पॉलिनेशन। क्या बोलते हैं, पॉलिनेशन, ठीक है। अब देखिए परागण होता क्या है। परागण जब पुष्प के पराग कोश से परागकण निकलता है, जब क्या होता है, कोई भी पुष्प होता है और उसके पराग कोश के परागकण निकलता है, तो परागकण निकलकर पुष्प के स्टिग्मा तक पहुंचते हैं, ठीक है, मतलब उसके अंदर के भाग तक पहुंचते हैं, तो इस क्रिया को ही परागण कहते हैं, ठीक है। जब पुष्प के पराग कोश से परागकण निकलकर पुष्प के स्टिग्मा तक पहुंचते हैं तो इस क्रिया को परागण कहते हैं, ठीक है। बीज फॉर्मेशन के लिए, बीज फॉर्मेशन के लिए पॉलिनेशन अति आवश्यक है, ठीक है। बीज निर्माण के लिए फॉर्मेशन में निर्माण होता है, तो बीज निर्माण के लिए ये जो परागण है, परागण मीन पॉलिनेशन मीन क्या होता है, परागण, ठीक है। हिंदी में लिखना हो तो आप लिख लीजिएगा परागण, ठीक है। फॉर्मेशन में निर्माण होता है, तो बीज फॉर्मेशन के लिए पॉलिनेशन अति आवश्यक है, मतलब परागण अति आवश्यक है। परागण ग्रेन्स, ठीक है, पॉलिनेशन ग्रेन्स के स्टिग्मा तक पहुंचने के आधार पर, ठीक है, पॉलिनेशन मतलब परागण ग्रेन्स के स्टिग्मा मतलब अंदर वाले भाग तक पहुंचने के आधार पर पॉलिनेशन को दो प्रकार का मतलब बताया गया है, ठीक है, मतलब दो भागों में बांटा गया है, दो प्रकार का बताया गया है, ठीक है, मतलब परागण के दो भाग बताए गए हैं। तो पहले को बोलते हैं, पहले को बोलते हैं स्वपरागण, सेल्फ पॉलिनेशन, दूसरे को बोलते हैं तो दूसरे को बोलते हैं परपरागण। परपरागण मतलब इसको बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं तो स्वर परा, परागण और परागकण का ये चित्र बना हुआ है, देख लीजिए यहाँ पे ये फिगर है हमारा, ये इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वर्तिकाग्र बोलते हैं। ये होता है परागकण, और ये जो भाग होता है यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, ये क्या होता है हमारा, तो ये मुद्दा होता है पराग, ठीक है, ये दोनों के भाग हैं, इसको बोलते हैं वर्तिकाग्र, यहाँ पे ये बोलते हैं परागकोश। ये क्या होता है, परागकोश। और देखिए दोनों में बनाया गया, दोनों में परागकोश होता है। और यहाँ पे ये क्या है, वर्तिकाग्र, ये क्या लिखा है, वर्तिकाग्र, इसमें भी वर्तिकाग्र है, इसमें परागकण भी है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो हमारा चित्र होता है, ये स्वपरागण इसमें होता है। स्वपरागण क्यों होता है, देखिए इसमें भौरे के द्वारा जो परागण होता है, इसमें फूल जो होता है वो स्वयं से अपने आप स्वपरागण में क्या होता है, जो भौरा होता है मतलब जो पुष्प होता है वो अपने आप से ही स्वपरागण कर लेता है। और जो यहाँ पे जब ये पर परागण होता है मतलब ये भौरे के द्वारा परागण करता है, इसलिए इसको स्वपरागण और इसको परपरागण कहते हैं, ठीक है। चलिए इसका फिगर बना लीजिएगा, आगे पढ़ लेते हैं। अब हम पढ़ लेते हैं स्वपरागण क्या होता है, सेल्फ पॉलिनेशन क्या होता है। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है, जब पुष्प के पराग कोश से पराग कण निकलकर उसी पुष्प, ठीक है, पुष्प यहाँ पे देख लीजिए गलत लिखा है, पुष्प कर लीजिएगा, उसी पुष्प के वर्तिकाग्र या उसी पौधे के अन्य पुष्पों के, ठीक है, अन्य पुष्पों यहाँ पे सही कर लीजिएगा, अन्य पुष्पों के स्टिग्मा पर पहुंचता है तो स्वपरागण कहलाता है, ठीक है, स्वपरागण कहलाता है। यहाँ पे पा भी नहीं लिखा है, लिख लीजिएगा, स्वपरागण कहलाता है। स्वपरागण प्राय द्विलिंगी पुष्पों के ही मध्य होता है। किन पुष्पों के मध्य होता है? द्विलिंगी पुष्पों के मध्य होता है। तो ये है स्वपरागण, ठीक है। अब स्वपरागण से लाभ क्या है उनको हम पढ़ लेते हैं। स्वपरागण से पहला लाभ जो है तो स्वपरागण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। पहला लाभ है कि स्वपरागण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। दूसरा लाभ क्या है, तो दूसरा लाभ है कि पुष्प को विशेष रूप से रंग, गंध, मकरंद उत्पन्न नहीं करता। जो पुष्प होता है वो विशेष रूप से, ये कट कर दीजिएगा यहाँ पे, पुष्प विशेष रूप से रंग, गंध, मकरंद उत्पन्न इसमें नहीं करता, ठीक है। और यहाँ पे जाति की भी शुद्धता होती है, ठीक है, जाति बड़ा जाए यहाँ पे बना लीजिएगा, यहाँ जाति की भी शुद्धता बनी रहती है, ठीक है। अब देख लीजिए फोर्थ नंबर क्या है कि संख्या में कम परागकण उत्पन्न करने पड़ते हैं। संख्या में यहाँ पे कम परागकण, परागकण, ठीक है, परागकण लिख लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है, गा नहीं बना है, बहुत मिस्टेक लिखा, ठीक है, यहाँ पे लिख लीजिएगा परागकण, ठीक है, ये गा नहीं लिखा है यहाँ पे। तो संख्या में कम परागकण उत्पन्न करने पड़ते हैं। ये चार लाभ हैं किसके, स्वपरागण के, ठीक है। तो इनको लिख लीजिएगा और समझ भी लीजिएगा कि स्वपरागण में हमें लाभ होते हैं चार प्रकार के, ठीक है। आगे चलिए स्वपरागण से हानियां भी पढ़ लें, हमने लाभ पढ़ा तो साथ में हानियां भी पढ़नी चाहिए। हानियों में क्या होता है जरा उसे पढ़ लीजिए। स्वपरागण से हानियां, स्वपरागण से बने बीज हल्के व कमजोर भी होते हैं, ठीक है। जो स्वपरागण करते हैं उनके जो बीज होते हैं वो हल्के और कमजोर होते हैं। इसके बीजों से बने पौधों में रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, इनमें विभिन्नताएं उत्पन्न नहीं होती हैं। इसमें क्या होता है, विभिन्नताएं उत्पन्न नहीं होती हैं, ठीक है। ये इनकी हानियां हैं, स्वपरागण से हानियां हैं, ठीक है। तो हमने स्वपरागण से हानियां भी पढ़ ली। अब हम थोड़ा सा इस क्या पढ़ते हैं, पर परागण पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो चलिए पर परागण क्या होता है, हमने ये स्वपरागण पढ़ लिया, पर परागण भी पढ़ लेते हैं। देख लीजिए पर परागण क्या है। पर परागण जिसे बोलते हैं क्रॉस पॉलिनेशन, तो आप इसमें पढ़िए, जब पुष्प के पराग कोश से परागकण निकलकर उसी जाति के किसी दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक पहुंचता है, ठीक है, देख लीजिए दूसरे एक मिनट, दूसरे पुष्प है, ये कट कर दीजिएगा यहाँ पे, इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। तो हमारी डिफिनीशन इसे कट कर दीजिए यहाँ पे। जब पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर उसी जाति के किसी दूसरे पुष्प से, किसी दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक पहुँचता है तो से भी काट दीजिएगा, दूसरे पुष्प के स्टिग्मा तक पहुँचता है तो उसे परपरागण कहते हैं। क्या कहते हैं? परपरागण कहते हैं। ये परपरागण की डिफिनीशन हो गई। अब परपरागण के माध्यम पर परागणों के साधनों को जैविक और अजैविक, ठीक है, दो भागों में बांटा गया है, जैविक और अजैविक भागों में बांटा गया है। अब देख लीजिए जैविक, पहले हम अजैविक कारक पढ़ लेते हैं फिर जैविक कारक पढ़ लेते हैं। तो अजैविक कारक कौन से हैं? तो इसका पहला अजैविक कारण है कि अजैविक माध्यम से वायु के द्वारा सबसे अधिक परागण की क्रिया होती है। अजैविक माध्यम में वायु के द्वारा सबसे अधिक पर परागण की क्रिया होती है, ठीक है, किसके द्वारा? वायु के माध्यम से। जिन पौधों में वायु के द्वारा परागण होते हैं उन्हें परागकण, उनके परागकण हल्के वायु के माध्यम से एक स्थान से दूसरे स्थान से जाने में समर्थ होते हैं। जैसे क्या हो जाएगा, तो जैसे अगर आ जाएगा तो हम आ करेंगे मक्का, जो मक्का का परागण होता है वो वायु के द्वारा ही होता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। तो आगे देख लीजिए फिगर बना हुआ है, सबकी बात की गई है। तो देखिए ये जो फिगर आपको दिखाया जा रहा है, पीछे नहीं दिखाया गया था, ठीक है, ये जो फिगर आपको दिखाया जा रहा है ये है स्वपरागण का चित्र, ठीक है। किसका चित्र है? आप स्वपरागण के बाद ही इसको बना लीजिएगा, ये चित्र थोड़ा सा लास्ट में हमने दिखाया है, ठीक है। तो ये स्वपरागण का चित्र है। कैसे स्वपरागण का चित्र? देखिए यहाँ पे जो फूल है, पुष्प है, ये इसका परागण कर रहा है, ठीक है। तो ये जो है ये क्रिया होती है स्वपरागण की, ठीक है। तो ये स्वपरागण का फिगर है, इसको बना लीजिएगा। आगे चलते हैं, आगे चित्र देख लेते हैं। जैसे देख लीजिए, जैसे ये वाला फिगर हमको दिख रहा है और ये फिगर अच्छा लग रहा है, है ना। <clears throat> देख लीजिए ये जो फिगर है हमारे पास, ठीक है, ये जो इसमें हो रहा है परागण, तो आपको दिख रहा होगा ये भौरा बीच बैठा हुआ है फूल के अंदर, दिखाई पड़ रहा है, ठीक है, फूल के अंदर भौरा मतलब दूसरे के द्वारा इसमें परागण किया जाता है, ठीक है। तो देखिए भौरा यहाँ पे परागण कर रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं किसका हो जाएगा उदाहरण, ये हो जाएगा परपरागण का उदाहरण। किसका हो जाएगा? परपरागण का उदाहरण ये है हमारा। तो ये परपरागण के बाद इस फिगर को आपको बना देना है। ये जो फिगर है ये हमारा बनेगा परपरागण के बाद, ठीक है। इसको फिगर को आपको बना देना है और फिगर अच्छा ही बहुत लगता है, इसी कलर से आपको भी करना है, ठीक है। आगे देख लीजिए, आगे अगर बात करें तो अभी हमने देखा था ये चित्र, मतलब देखा नहीं है, देख लीजिए इस चित्र को, इसमें क्या हो रहा है, तो इसमें देख लीजिए इस तरह से पूरा पेड़ बना हुआ है। इसमें ये होता है, इसको बोलते हैं, ये जो ऊपर ये देखिए निकला हुआ है, इसको बोलते हैं उन्मील परागणी पुष्प। और ये जो नीचे वाला भाग होता है इसको बोलते हैं अनुमील परागणी पुष्प, ठीक है। ये दोनों पुष्प इस तरह से होते हैं, ऊपर वाला जो होता है और नीचे वाले भाग को बोलते हैं अनुमील परागणी पुष्प, ठीक है। तो इस फिगर को भी बना लीजिएगा। आगे देख लीजिए, अभी हमने जो पढ़ा था, क्या पढ़ा था देख लेते हैं। देखिए क्या पढ़ा था हमने, हमने पढ़ा था अभी ये पढ़ा था, एक मिनट, ये पढ़ा था हमने वायु द्वारा परपरागण, ठीक है। वायु द्वारा परपरागण का जो चित्र है वो ये है हमारा, ठीक है। ये वायु द्वारा परागण का चित्र है, देख लीजिए इसे अच्छे से, ये देख लीजिए यहाँ वायु के द्वारा परागण होता है और ये क्रिया होती है मक्का के पौधे में। तो ये मक्का का चित्र है, ठीक है, मक्का के पौधे में। देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है वायु परागित पादप संघनित पुष्पक्रम तथा स्पष्ट अनावृत पुंकेसर को दर्शा रहा है। तो मक्का में जो होता है, यहाँ पे मक्का में आपको पता है कि मक्का में किस तरह का परागण होता है, तो मक्का में वायु द्वारा परागण होता है, ठीक है। तो इसका फिगर है, बना लीजिएगा। आगे देख लीजिए है क्या, तो आगे है हमारा जल द्वारा पर परागण, ठीक है। जल द्वारा, तो जल द्वारा पर परागण जलीय पादपों में होता है, ठीक है। जल द्वारा परागण किस कैसा होता है, तो जल द्वारा परागण, जल द्वारा पर परागण जलीय पादपों में ही होता है। इनके परागकण हल्के एवं जल में तैरने योग्य होते हैं। जैसे कि अगर बात करें, देखिए इसके जो परागण कण होता है जल द्वारा होता है, तो इनके जो परागकण होते हैं वो क्या करते हैं, हल्के भी होते हैं और जल में तैरने योग्य होते हैं। जैसे अगर बात करें तो जैसे में आता है हाइड्रीला, क्या आता है, हाइड्रीला, ठीक है। ये हमारे अजैविक कारक थे, हमने अजैविक कारक पढ़ लिया, हाइड्रीला भी पढ़ लिया। अब देखिए आगे पढ़ लेते हैं। तो आगे लिखा हुआ है जैविक कारक, ठीक है। जैविक कारक में कौन कौन से हैं, तो जैविक कारक में जो पहला आता है वो आता है कीटों द्वारा परपरागण। जैविक माध्यमों में सबसे अधिक परागण कीटों द्वारा होता है। कुछ प्रमुख की जैसे तितली, भौरे, मधुमक्खी, ठीक है, आदि में परपरागण में भाग लेते हैं। जैसे तितली, भौरे और मधुमक्खी परपरागण में भाग लेते हैं। कौन कौन में भाग लेते हैं? तितली, भौरे और मधुमक्खी, ये परपरागण में भी भाग लेते हैं। अभी पीछे आपको फिगर इसका हमने दिखाया था, ठीक है। तो चलिए देख लीजिए, आगे देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं। आगे देख लीजिए फिगर बना हुआ है, ठीक है।
इस फिगर में दिखाया गया है कि ये जो पुष्प है वो मादा पुष्प है, ठीक है। ये कैसा पुष्प है, नर पुष्प है, ठीक है। ये मादा पुष्प ही है। यहाँ पे ये बताया गया, दिखाया गया है कि ये वर्तिका अग्र है और ये जल है। आपको दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे ये पौधा किसका है, तो ये पौधा है हाइड्रीला का, ठीक है। हाइड्रीला जल में क्रिया कर, जल में ही परागण करता है, तो ये जल में दिखाता है परागण को, ठीक है। तो ये देख लीजिए जल जो ये पानी इस तरह से बना हुआ है, जल है, और ये हाइड्रीले का पौधा है हमारा, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसका फिगर बना लेना और आपको भी दिखा देना इसी तरह से। अब देख लीजिए यहाँ पे बात करें हैं तो यहाँ पे कीट द्वारा जो परागण होता है, ठीक है, कैसा परागण होता है, कीट द्वारा। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये जो हाइड्रीला है, हाइड्रीला को ही बोलते हैं वैली सनरेलिया बोलते हैं, ये हाइड्रेला ये बोलते हैं वैली सनरेरिया, उसी का चित्र है आगे। अब देखिए यहाँ पे जो परागण, ये कीट द्वारा परागण दिखाया गया है, ये देख लीजिए एक कीट के द्वारा परागण करवाया जा रहा है, करवाया जा रहा है। यहाँ पे ये कीट बना हुआ है, ये पुष्प है और इसके द्वारा क्या किया जा रहा है, परागण कर रहा है, ठीक है। तो ये कीट द्वारा परागण का फिगर है। आप कीट वाला जो परागण करेंगे, ठीक है, उसके बाद में ये फिगर आपको बनाना है, बना लीजिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं तो आगे हम जब बात करते हैं परागण के कुछ लाभ भी पढ़ लेते हैं और हानियाँ पढ़ लेते हैं। तो पहले लाभ पढ़ लेते हैं। लाभ क्या होते हैं? लाभ पर परागण के होते हैं कि इससे बने फल जो होते हैं, ठीक है, इससे जो फल बनने होते हैं ये फल अधिक बड़े स्वादिष्ट होते हैं। इसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता भी अधिक होती है, ठीक है, ये लाभ है इनके। तीसरी जो लाभ है वो है इसके द्वारा पौधों में वांछित लक्षणों को विकसित किया जाता है, ये तीसरा हो गया। परागण से हानि भी पढ़ लेते हैं कि पर परागण से हानियाँ क्या होती हैं। तो देख लीजिए इसमें हानियाँ, पहली हानि है कि इसमें परागकण, ठीक है, परागकण, ठीक है, के लिए माध्यमों की आवश्यकता होती है। परागकण के लिए किसकी आवश्यकता होती है? माध्यमों की आवश्यकता होती है, ठीक है। दूसरी, जात की जो शुद्धता होती है वो बनी नहीं रह पाती, जात की शुद्धता इसमें भी बनी नहीं रह पाती है, ये इसकी हानि है, ठीक है। और तीसरी चीज कि इन्हें रंग, गंध, मकरंद उत्पन्न करना पड़ता है, ठीक है। इन्हें क्या करना पड़ता है? रंग और गंध और मकरंद, इन तीनों चीज़ों को उत्पन्न करना पड़ता है, जो इसकी हानियों को दर्शाता है, ठीक है। तो ये थी हमारी हानियाँ। आगे देखिए आते हैं और पढ़ लेते हैं। तो आगे हमारा है क्या? निषेचन।
ठीक है, निषेचन एवं द्विनिषेचन क्या होता है उससे पढ़ लेते हैं हम। तो देख लीजिए, पहले पढ़ते हैं निषेचन और द्विनिषेचन। तो देख लीजिए यहाँ पे लिखा है कि नर युग्मक एवं मादा युग्मक के मिलने की जो क्रिया होती है उसे निषेचन कहते हैं। आवृत बीजी पादपों में दोहरा निषेचन पाया जाता है। दोहरा निषेचन किसमें पाया जाता है? आवृत बीजी जो पादप होते हैं उनमें दोहरा निषेचन पाया जाता है। पराग नलिका में बना प्रथम नर युग्मक पराग नलिका से होते हुए एग सेल मतलब अंडकोशिका, ठीक है, इंग्लिश में इसको बोला गया है एग सेल में से जाकर मिलता है, जिसे सत्य निषेचन कहते हैं। जिसे कौन सा निषेचन बोलते हैं? सत्य निषेचन कहते हैं, जिसके फलस्वरूप भ्रूण का फॉर्मेशन या निर्माण होता है। पराग नलिका में जो उपस्थित दूसरा नर युग्मक होता है वो द्वितीयक केंद्रक से जाके मिलता है, जिसे हम लोग त्रिसंलयन कहते हैं, ठीक है, त्रिसंलयन भी कहते हैं। तो यह एक बना लेना, तीसरा संलयन कहते हैं, त्रिसंलयन कहते हैं, जिसके फलस्वरूप भ्रूण, ठीक है, किसका निर्माण होता है? पोष का निर्माण होता है। यहाँ कोष लिख दीजिएगा, ठीक है, भ्रूण कोश का निर्माण होता है, जो अंकुरण के समय बीज को पोषक प्रदान करने का भी कार्य करता है। भ्रूण पोष, ठीक है, पोष ही लिखा है यहाँ पे, भ्रूण कोश, ठीक है। तो भ्रूण कोश में गुणसूत्रों की संख्या सदैव तीन त्रिगणित होती है। तो कैसी होती है? तीन त्रिगणित होती है। एक पौधे के कायिक कोशिकाओं में गुणसूत्रों की संख्या चौदह हो तो उसके युग्मकों में गुणसूत्रों की गुणसूत्रों की संख्या सात, ठीक है, और भ्रूण में चौदह तथा भ्रूण कोश में या कोश बोला गया, ठीक है, भ्रूण कोश में इक्कीस होती है, ठीक है।
क्लास हटाओ।
तो ये था द्विनिषेचन और निषेचन के बारे में। आगे इसका फिगर देख लेते हैं। तो देख लीजिए इसका फिगर, ये आपको दिखाई पड़ रहा है फिगर, ये है हमारा अपभ्रष्टी प्रतिव्यासांत कोशिका, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये लिखा हुआ है प्राथमिक भ्रूण कोश कोशिका, और ये होता है हमारा प्राथमिक भ्रूण कोश केंद्रक, ठीक है। अच्छा एक मिनट, कोश नहीं है ये पोसी है यहाँ पे, ठीक है, ये जो लिखा हुआ है यहाँ पे कोश मत करिएगा, ठीक है, ये पोसी है, ठीक है, यहाँ पे ये पोसी है, ठीक, और यहाँ पे भी ये पोस ही है, कोश ना होके यहाँ पे पोस है, ठीक है, तो कोश मत करिएगा, पोसी लिखिएगा, सही है, ठीक है।
आगे चलिए देख लीजिएगा। अब देख लीजिए इस फिगर को देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे ये है अपभ्रष्टी प्रति वशांत कोशिका होती है, जिसे ये नीचे वाला, और ये जो होता है हमारा, ये होता है प्राथमिक भ्रूण पोष केंद्रक। यहाँ पे ये होता है प्राथमिक भ्रूण कोश कोशिका होती है। ये होता है युग्मज, ठीक है, और ये होती अपभ्रष्टी सहायक कोशिका, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, अगर इनको अलग अलग कर देते हैं तो ये होता है युग्मज, ये होता है गोलाकार भ्रूण, ये होता है हृदयाकार भ्रूण, ये होता है निलंबक, दोनों में दिखाई पड़ रहा है। ये होता है प्रांकुर, और ये क्या होता है परिपक्व। ये होता है बीज पत्र, ठीक है। ये यहाँ पे अब दिखाई पड़े, ये है हमारा बीज पत्र। ये होता है मूलांकुर, ठीक है। तो ये एक निषेचित भ्रूण कोश युग्मन युग्मनज तथा प्राथमिक भ्रूण कोश केंद्रित को दर्शाता है। एक द्विबीजपत्री में भ्रूण विकास के जितने चरण होते हैं वो दिखाए गए हैं, यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे एक द्विबीजपत्री में जितने भी होते हैं प्रक्रिया होती है वो यहाँ पे को दिखाई गई हैं, ठीक है। तो इस फिगर को भी बना लीजिएगा। आगे निषेचन के पश्चात जो होने वाली घटनाएं होती हैं उनको पढ़ लेते हैं। तो देख लीजिए निषेचन के बाद क्या होता है। निषेचन के बाद पुष्प में अनेक परिवर्तन होते हैं जो निम्न है। पहला भ्रूण का निर्माण होता है, दूसरा भ्रूण पोष का निर्माण या विकास होता है, निर्माण सही कर लीजिएगा, ठीक है, भ्रूण पोष को निर्माण होता है। और तीसरा होता है बीज एवं फल का निर्माण होता है। निर्माण यहाँ पे माँ के ऊपर लगता है, इसे सही कर लीजिए, ठीक। आगे बात करें तो निषेचन के बाद पुष्प चक्रों में निम्नलिखित परिवर्तन होते हैं। कौन कौन से परिवर्तन होते हैं? पहला होता है बाह्य दल पुंज झड़कर, ठीक है, यहाँ पे छड़ कर लिखा हुआ है, झा बना झा बना लीजिएगा। झड़कर अलग हो जाते हैं तथा कुछ पौधों के फलों में लगे रहते हैं, जैसे टमाटर, मिर्च, लेगिन आदि, ठीक है। इस तरह से जो होते हैं, इसमें क्या होते हैं, कुछ पौधों के फलों में लगे रहते हैं। बाह्यदल बाकी में क्या होते हैं, बाह्यदल पुष्प झड़कर अलग हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे बैगन होना चाहिए, ठीक है, सही कर लीजिएगा। अब देख लीजिए दूसरा नंबर, दल पुंज भी प्रायः सूख कर निकल जाते हैं। इसमें क्या होता है, दलपुंज भी क्या होते हैं, प्रायः सूख कर निकल जाते हैं और पुमंग भी प्रायः छनकर अलग हो जाते हैं। अब यहाँ फोर्थ नंबर की बात करें तो स्त्री केसर, स्त्री केसर में त्रा में बड़ी मात्रा चढ़ेगी, लगा लीजिएगा। स्त्री कैंसर के स्टिग्मा स्टाइल भी सूख कर अलग हो जाते हैं तथा अंडाशय फल में एवं बीजांड बीज में परिवर्तित हो जाए। अंडाशय किसमें परिवर्तित हो जाता है, फल में, और जो बीजांड होता है वो किसमें परिवर्तित हो जाता है, बीज में परिवर्तित होता है, ठीक है। अब देख लीजिए आगे पढ़ लेते हैं भ्रूण के निर्माण को, ठीक है। तो भ्रूण का निर्माण कैसे होता है ये पढ़ लेते हैं। हेडिंग है हमारी भ्रूण का निर्माण, ठीक है। भ्रूण के निर्माण की बात करें, भ्रूण का विकास की बात करें तो भ्रूण का विकास युग्मनज सज होता है, ठीक है। जैसे ये अगर बात करें तो जाइगोट कई बार विभाजित होकर, इसको युग्मनज को बोलते हैं जाइगोट, ठीक है। तो जाइगोट युग्मनज को बोलते हैं, इसे कई बार विभाजित होकर इम्ब्रो का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन है? फॉर्मेशन होता है, निर्माण होता है, इम्ब्रो का निर्माण होता है। एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री पौधों में प्रारंभ से भ्रूण का निर्माण विकास एक समान होता है, परंतु बाद में अनेक अंतर दिखाई देते हैं, ठीक है। पहले प्रारंभ में एक समान होता है, लेकिन बाद में क्या होते हैं, अनेक अंतर दिखाई पड़ते हैं। देख लीजिए, पहला क्या है, तो पहला है हमारा द्विबीजपत्री पादपों में भ्रूण का निर्माण। द्विबीजपत्री पादपों में भ्रूण का विकास जाइगोट्स के विभाजनों के फलस्वरूप होता है। प्रारंभ में जाइगोट आकार में वृद्धि करता है तथा इसके चारों तरफ सेलुलोज से बनी भित्ति, ठीक है, का निर्माण होता है। जाइगोट में अनुप्रस्थ विभाजन, ठीक है, होता है, जिससे जिसके फलस्वरूप ऊपर की ओर आधार कोशिका या निलंबक, ठीक है, सेल का फॉर्मेशन होता है तथा नीचे, नामे बड़ी की मात्रा चढ़ा लीजिएगा, नीचे की की कोशिका, नीचे की जो कोशिका होती है उसमें क्या होता है, अंतस्थ कोशिका, इसे बोलते हैं टर्मिनल, ठीक है, टर्मिनल सेल या अंतस्थ कोशिका का निर्माण होता है, ठीक है, निर्माण सही कर लीजिएगा, होता है। ये दो कोशिकाएं पुनः विभाजित होकर टी आकार का तरुण भ्रूण का निर्माण करती हैं, ठीक है। सस्पेंसर सेल कई बार विभाजित होकर, ठीक है, कई बार विभाजित होकर आठ से दस कोशालंबी सूत्राकार संरचना का निर्माण करती है, ठीक है। अब देख लीजिए जो काम किसका करती है, तो जो निलंबक या निलंबक को ही बोलते हैं सस्पेंसर, ठीक है, जो निलंबक या सस्पेंसर कहलाती है। इंग्लिश में सस्पेंसर को इसी को बोलते हैं और हिंदी में निलंबक बोलते हैं, ठीक है। तो जो क्या कहलाती है, निलंबक या सस्पेंसर कहलाती है। अब देख लीजिए यहाँ पे सस्पेंसर के जो सबसे आ, सस्पेंसर के जो सबसे नीचे की कोशिका को उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हाइपोफिसिस, ठीक है, कहते हैं, जो मूलांकुर के शीर्ष का निर्माण करता है या फॉर्मेशन करता है। दोनों टर्मिनल सेल अथवा या और लिख दीजिएगा एम्ब्रियोइक सेल अनुप्रस्थ विभाजन करके चार कोशिकाओं का फॉर्मेशन करते हैं या निर्माण करते हैं, ठीक है। कितनी कोशिकाओं का, चार कोशिकाओं का। इस अवस्था को हम लोग क्या बोलते हैं, तो इस अवस्था को बोलते हैं चतुष्फलकीय अवस्था कहते हैं। इनमें अनुप्रस्थ विभाजन होता है जिसके फलस्वरूप आठ कोशिकाओं का निर्माण होता है, ठीक। अब देख लीजिए यहाँ पे ये चित्र बना हुआ है, ये है प्रांकुर, ये है हमारा बीज पत्र, ये देखिए ये हमारा बीज पत्र है, ये है बीज पत्राधार, ठीक है। ये मूलांकुर और ये होता है मूल गोप, ठीक है। आगे चित्र को देख लेते हैं। तो आगे देख लीजिए, यहाँ लिखा लिखा हुआ है इसमें कि एक प्रारूपी द्विबीजपत्री भ्रूण, एक घास के भ्रूण का अनुप्रस्थ काट। ये किसका है? एक घास का है, ठीक है, अनुप्रस्थ काट। तो देख लीजिए इसके फिगर को भी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा नहीं, एक प्रारूपी द्विबीजपत्री भ्रूण और आ वाला जो आपको दिखाया गया था ये एक प्रारूपी द्विबीजपत्री का है, ठीक है फिगर। और ये जो हमारा बा नंबर है ये है एक घास के भ्रूण का अनुप्रस्थ काट है। तो इसको देख लीजिए, घास का है। देख लीजिए इसमें जो ऊपर वाला भाग होता है ये होता है स्कूटेलम, ये होता है प्रांकल चोली से बोलते हैं, इसे बोलते हैं प्ररोह शीर्ष, इसे अधिकोरक बोलते हैं, इसे बोलते हैं मूलांकुर नीचे वाले भाग को, इसे बोलते हैं मूल गोप, ठीक है, और इसे बोलते हैं मूलांकुर चोल। तो ये जो चित्र है ये घास के भ्रूण का है, ठीक है। आगे देख लीजिए भ्रूण का दूसरी हेडिंग हमारे पास है भ्रूण का विकास। पहली हेडिंग हमने पढ़ ली, ठीक है, पहली हेडिंग वही थी। अब देख लीजिए दूसरी हेडिंग हम पढ़ेंगे भ्रूण का, भ्रूण पोष का विकास कैसे होता है। तो देख लीजिए भ्रूण पोष का जो विकास होता है वो आवृत बीजी पादपों में भ्रूण पोष का निर्माण त्रिसंलयन के फलस्वरूप बने केंद्रक से होता है। जब तीनों का संलयन होता है तो त्रिसंलयन के फलस्वरूप बने केंद्रक से होता है। केंद्र की भ्रूणपोष के निर्माण में त्रिगुणित केंद्रक कई बार विभाजित होकर अनेक केंद्रकों का निर्माण करते हैं, जिसके ऊपर रिक्तिका होती है। बाद में रिक्तिका जो होती है वो फट जाती है। तो जात यहाँ पे दिखाई, इसे सुधार दीजिएगा। रिक्तिका जो होती है वो फट जाती है, जिसमें बहुत से केंद्रक भर जाते हैं और अनेक कोशिकाओं का निर्माण करते हैं। निर्माण यहाँ पे सब में गलत लिखा हुआ है, इसे सही कर लीजिए। निर्माण करते हैं। इस प्रकार भ्रूण पोष का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। ये सेकेंड हेडिंग थी हमारी। अब ते, तीसरा हम देख लेते हैं बीज का निर्माण कैसे होता है। तो देखिए बीज का निर्माण पढ़ लेते हैं। बीज का निर्माण द्विनिषेचन क्रिया के फलस्वरूप बीजांड में अनेक परिवर्तन होता है, ठीक है। बीजांड यहाँ पे बड़ा मात्रा लगा लीजिएगा। बीजांड में अनेक परिवर्तन होते हैं जिसके फलस्वरूप बीजांड से ही बीज का निर्माण होता है। और बीजांड के दोनों, बड़ा जा बना लीजिएगा, बीजांड के दोनों आवरण बीजावरण का निर्माण करते हैं। बीजांड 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 वृंत से जिस स्थान पर जुड़ता है उसे हाइलुम के रूप में बीजावरण पर उपस्थित होता है। बीजपत्र में या भ्रूण कोश में भोजन संचित हो जाता है। इसमें पानी।
इसमें लिखा हुआ है, देख लीजिए थोड़ा आगे बचा था, इसमें पानी की मात्रा धीरे धीरे भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और जो भ्रूण सुप्ता अवस्था में चला, सुप्ता, ठीक है, सुप्ता इस तरह से भी लिख सकते हैं, सुप आदपा और ता, ठीक है, सुप्ता मतलब सोने की अवस्था में चला जाता है, ठीक है। तो ये ये लिखा हुआ है, सुप्ता लिखा हुआ है, ये सुप्ता ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। तो सुप्ता अवस्था में चला जाता है। इस प्रकार बीजावरण से घिरी, ठीक है, यहाँ पे धीरी ये लिखा है, घिरी संरचना को बीज कहते हैं। क्या कहते हैं? बीज कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे तीसरी हेडिंग पढ़ लेते हैं कि फल का निर्माण कहते हैं। अभी हम बीज का निर्माण पढ़ा, अब हम फल का निर्माण पढ़ लेते हैं। फल का निर्माण कैसे होता है? तो फल एक परिपक्व अंडाशय है। जिस समय बीज का निर्माण होता है उस समय अंडाशय फूल कर व रसीला बड़ा फल का निर्माण करता है। अंडाशय की भित्ति से फल भित्ति का भित्ति का भित्ति होता है, यहाँ पे भित्ति लिखा हुआ है, ता, इसे भी ता बना लीजिएगा। भित्ति का निर्माण होता है। जब फल के निर्माण में केवल अंडाशय भाग लेता है तो इस प्रकार के फल को हम लोग सत्य फल भी कहते हैं। क्या बोलते हैं? सत्य फल। जैसे कौन होता है? तो जैसे आम। आम जो होता है वो एक सत्य फल होता है, क्योंकि इसके निर्माण में केवल अंडाशय ही भाग लेता है, ठीक है। आम का चित्र आपको बनाना आता ही, बना दीजिएगा। आगे फाइव नंबर पे पढ़ रहे हैं, देखिए यहाँ पे लिखा है अनिषेक जनन किसे बोलते हैं? अनिषेक फलन या अनिषेक जनन फल, अनिषेक फल, ठीक है, फलन नहीं फल है, अनिषेक फल या अनिषेक जनन किसे बोलते हैं? तो देख लीजिए वह क्रिया जिसमें बिना निषेचन के ही फल का विकास हो जाता है उसे अनिषेक फल कहते हैं, ठीक है। अब देख लीजिए इस प्रकार से बने फल में बीज नहीं होता है, जैसे अंगूर होता है, केला होता है, अनानास होता है, ठीक है, और ये तीन होते हैं जिसमें इसमें कुछ पादप हार्मोन्स भी सहायक होते हैं, जैसे जिबरेलिन। जिबरेलिन इनके पैदा होने में या इनके बनने में सहायता करती है। ये कैसे फल है? अनिषेक फल है। तो अंगूर, केला, अनानास का चित्र बनाना आपको आता ही है, आप बना लोगे, ठीक है। चित्र भी बना लीजिएगा, इसका बना दीजिएगा मतलब। आगे बात करें, आगे छठवां जो इसी का नंबर है वो है असंग जनन कैसा होता है। तो देखिए जब बिना निषेचन के ही बीज का निर्माण हो जाता है तो इसे हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं? निर्माण। तो निर्माण को सही कर लीजिएगा, निर्माण हो जाता है तो इसे असंग जनन कहते हैं। इसमें ना तो अर्धसूत्री विभाजन होता है और ना ही भ्रूण का निर्माण होता है, ठीक है, निर्माण होता है, ठीक है, अर्धसूत्री विभाजन होता है, दो बन गया है, इसे भी कट कर लीजिएगा। अर्धसूत्री विभाजन होता है और ना ही भ्रूण का निर्माण होता है। जैसे कौन कौन से होते हैं? तो जैसे आलू और गन्ना इसके उदाहरण हो गए। आलू गन्ना का चित्र भी आप लोग बना लोगे अच्छे से, ठीक है। आगे पढ़ लेते हैं बहुभ्रूणता क्या होती है। तो बहुभ्रूणता के बारे में थोड़ा सा वो पढ़ लेते हैं। तो बहुभ्रूणता बीज या जोगोट, ठीक है, बीज या जोगोटो कई विभाजनों के द्वारा एक से अधिक भ्रूण का निर्माण करते हैं, ठीक है, इसे बोलते हैं जाइगोट भी बोलते हैं। तो जाइगोटो कई विभाजनों के द्वारा एक से अधिक भ्रूण का निर्माण करते हैं। इसके फलस्वरूप कई बीजों का निर्माण भी होता है, जिसे हम लोग बहुभ्रूणता कैसे कहते हैं। जैसे कौन से आ जाएगा बहुभ्रूणता का उदाहरण, तो नींबू और संतरा जो हो जाएगा वो बहुभ्रूणता का उदाहरण हो जाएगा। तो आपको नींबू और संतरा का चित्र बनाना आता है, यहाँ पे बना लीजिएगा नींबू और संतरा का चित्र, ठीक है। आगे देखिए हमने कुछ फल ले लिए हैं, इसमें देख लीजिए दिख रहा है, नीचे लिखा भी है कि कुछ बीजों की संरचना हमने ली ली है, ठीक है, फर्स्ट में। तो देख लीजिए यहाँ पे कुछ बीजों की संरचना है, जो कुछ बीज लिए गए उनकी संरचना बनाई गई है, वो दिखाई गई है। और दूसरे में हमने स्ट्रॉबेरी और सेब, तो ये सेब की और ये स्ट्रॉबेरी के जो आभासी फल है उनकी, उनमें बीज कैसे होते हैं वो दिखाया गया है, ठीक है। इस फिगर को आप लोग भी बना लीजिएगा। पहले देख लेते हैं थोड़ा सा ये वाला पार्ट देख लेते हैं, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे ये जो है ये बीज पत्र है, ये होता है बीजांड द्वार। यहाँ पे देख लीजिए इस बीज में तो ये बीजावरण है, ये भ्रूण कोश है, ये हमारा होता है बीज पत्र। यहाँ पे बात करें तो ये होता है प्ररोह शिरस्थ और ये होता है विभज्य, ठीक है। ये होता है मूलाग्र, और ये दोनों जो पार्ट होते हैं यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये होते हैं बीज पत्राधार मूल अंश, ठीक है, मूल अक्ष। अब देखिए नीचे देख लेते हैं, तो नीचे ये होता है, ये होता है बीजावरण, ये होता है बीज पत्र, ये होता है परोह शिरस्थ विभज्य, ये होता है बीज पत्राधार मूल, और ये होता है मूलाग्र, ये होता है भ्रूणकोश, ठीक है। ये कुछ बीज लिए गए हैं, इसमें अगर देखेंगे तो ये फल भित्ति इसमें बताई, ये भ्रूणकोश होता है, ये स्कूटेलम होता है, और ये प्रांकुल चोल होता है, ये प्रांकुर होता है, ये मूलांकार होता है, ये मूलांकर चोल होता है। तो ये इसके फिगर थे। नीचे देख लेते हैं, ये दोनों सेब और किसके स्ट्रॉबेरी के हैं। तो देख लीजिए सेब में देख लीजिए ये जो होता है वो पुष्पासन होता है, और यही हमारा अंडबीज नीचे ये वाला कहलाता है। ये जो होती है यहाँ पे आपको दिखाई जा रही है ये फल भित्ति होती है। कैसे फल भित्ति होती है, तो अंता फल भित्ति होती है। ये होती है जो मध्य फल भित्ति होती है। तो इस तरह से सेब की संरचना होती है। यहाँ पे स्ट्रॉबेरी को देख लेते हैं, तो स्ट्रॉबेरी में देखिए ये पुष्पासन का जो भाग होता है और इस भाग को जो बाहरी भाग होता है इसे बोलते हैं एकीन। क्या बोलते हैं, एकीन। तो इस फिगर को भी आप लोग बना लीजिएगा। तो देखिए यहीं से जो हमारा होता है पार्ट टू भी समाप्त होता है, और यहीं से आपका जो चैप्टर टू बा टू भी होता है वो भी फिनिश होता है, ठीक है। चैप्टर टू आपका एंड हो गया है, अगले उसमें आपको चैप्टर थ्री पढ़ाया जाए।